Assalamualaikum waiverns, मैंने आपको पिछले पार्ट में फन्दे लेना चिखाया था कि हम कैसे फन्दे डालते हैं मैंने आपको सिंपल तरीका बताया था आज मैं आपको सिखाऊंगी उल्टी स्लाइस से, हम कैसे ये शूस बनाएंगे आज मैं आपको बेबी बूर्टीस बनाना सिखाऊंगे कि हम कैसे त्यार करेंगे यह हमने आपको सिंपल तरीके से कैसे डाल सकते हैं हम शुरू करते हैं यह कहारे हैं यह मैं सलाई उल्टी उल्टी ले रही हूँ झाल झाल यह हम सलाई ले रहे हैं ऐसे करते हुए आपने इसको मुकमल कर लेना यह हमारी फर्स सलाई मुकमल होने वाली है यह देखिए यह हमारी फर्स्ट सलाई मुकमल हो चुकिया ऐसे ही आपने उल्टी उल्टी सलाई डालनी है साथ सलाई आपने डालनी है यह देखिए मैंने साथ सलाई किया है एक दो तीन चार पांच छी साथ यह हमने साथ सलाई यह उल्टी उल्टी डालनी है मैंने फंदे कम करने हैं मैंने 11 फंदे यहां से कम करके बागी के जो मेरे पास बचेंगे वह 11 होंगी तो अब आपने फंदे कैसे कम करने हैं वह आप इसका तरीका देखिए करेंगे तो मैं आपको इसका तरीक अबतार है पहले आपने दो का एक लेने हैं यह आपने दो का एक लेके ऐसी फंदे कम करने हैं ग्यारा फंदे आपके बचने चाहिए सक्रस्थ एक ले आपके बचाँ जेता हैं ऐसे आपने करते करते फंदे कम करने है यह हमारे फंदे कम हो रहे हैं हम देखते हैं कि पिछरे कितने रहे हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरा अभी तेरा फंदे चोदा फंदे आपको हमने कम करना है आप इसको एजली कर सकते हैं सलाई पर क्योंकि कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है आप इसली घर पर बैटकर बना सकते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस क्यारा बारा अभी बारा जो मैंने आपको उल्टी उल्टी सलाईयां सिखाई हैं या आपने 2 की एक सलाई वैसे ये 14 सलाईयों की साथ सलाईयां बन दिया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा ये दिखे, अब ये में बस ग्यारा फंदे बच चुकी हैं और मैंने ग्यारा फंदे कम कर दी हैं अब यहां से मैंने लेनी है इसकी पहली सलाई ये हमने उल्टी-उल्टी लेनी है इस तरह करते है यह हमारी पहली स्लाइब हमारी पहली स्लाइब मुकमल हो चुकिया अब इसी तरह करते करते हैं आपने टोटल दस लाइब डाल दिया यह देखिए मैंने आपको पांच लाइब डाल दिया एक दो तीन चार पांच अब मैंने आपको फंदे बढ़ाने क्योंकि हमने यहां से फंदे बढ़ाने यहां पर हमने कम किया तो यहां पर हमने बढ़ाने है हमने 11 फंदे बढ़ाने है तो हमारे बढ़ाने का तरीका यह है मैं आपको दूसरी तरीके से भी बता सकती है लेकिन हम इस तरीके से बनाएंगे दो फंदों के दरम्यान में से आपने ऐसे लेना है और इस फंदे को आपने ऐसे डा आपने 11 फंदे मुकंबल करने है यह देखे मैंने फंदे बढ़ा दिये यह पुरे 11 फंदे हमारे यहां तक हो चुके है अब हमने पहली सिलाई लेनी है आपने इसी तरह लेते हैं अपनी स्लाई मुकंबल करने हैं पहल स्लाईम यह पैलिस लाई है हमारे मुकमल होने वालिया अब हमने यह पैली स्लाई मुकमल कर लिया है तो इसके बाद आपने जैसे हमने यहां पर साथ स्लाईय डाली है एक दो तीन चार पांच छे साथ उसी तरह ही हमने इस साड़ पर भी साथ स्लाईय डाली है 1,2,3,4,5,6,7 और अब भी इनको बंद करें आमने 2 फंदों का एक फंदा लेना है ऐसे 2 फंदों का एक फंदा लेना है 2 फंदों का एक फंदा लेना है दो फंदों का यह देखें हमने इसके फंदे बन कर दिया और यह कुछ इस तरह आपको देखेगा अब मैं आपको इसकी स्टीचिंग बताऊंगे स्टीच करने का तरीका बताऊंगे आपने स्टीच में दागा डालकर इसको उपर वाली साइड से इसको आपने ऐसे गड़के इसको जलाई लेनी है यह आपने इसको यहां से आपने दागा पकड़कर इसको गिरा लगाना नोट लगाना आपने इसको यहां पर ही नोट लगाना यह रिखेंगे अब आपने इसको ऐसे उल्टा करके इसकी स्टीचिंग करने इसको यहां से स्लाई लेते जाना इसको स्टीच करते जाना यह आप इसको इसी तरह ही स्टीच करते रहें इसकी शेव कुछ इस तरह बन रहे हैं आपने इसको इससी तरह यह इस तरह कुछ बना है हमारा बुटी त्यार हो गया है अब यह हमने इस पर वो मतनी लगाने आए आपने इस्टो करते उन स्विजय कारते आपने इस्थंए यह अपने इसी तना इसको मुद्वी को लगा कर कि आप कोई भी डिजाइनिंग कर सकते हैं किसी तरीके ही भी यह हमारे बेबी बुटिस तेयार हो चुके हैं आपने मतब के तीन मासेच एक साल के तक के बच्चों के हैं यह बुट्स तो आप इसको बनाएं और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट में आपको वीडियोज अगर आप लोग को नोटिफिकेशन चाहिए तो आपने बेल आइकोन को दबाना है और आपको मेरी नही नही वीडियोज मिलती रहेंगी ओके अल्ला हाफिस उल्यव अल्यव ऑाइब बेलनन चाहिज मेरी नही बीकेशन चाहिए खक thing, इसकाई झाप्रुद